वर्तमान समय में भारतिय परिधान पूरी दुनिया के लिए एक आकर्शन का केंद्र पना हुआ है साथ ही भारतिय फाशन की शालेंता और उसकी ग्लामर को ग्लोबल बनाने के लिए नौइडा स्तित मारवा स्टूडियो में दो दिवसिय दा इंडिया स्ट्राइल फाशन वीक सीजन टू का फवे आयोजन किया गया जिसका उदेश्य भारतिय पारमपरिक परिधानों को आधुनिक्ता के साथ जोड़कर दुनिया को आकर्शित करना था साथ ही उबरते हुए फैशन डिजाइनर और मॉडल को एक मंच देना जिससे वो अपनी प्रतिभा का प्रदर्शन कर भारत का नाम रोशन कर सकें इस फैशन वीक में ICMEI के संस्थापक डॉक्टर संदीप मारवा ने उपस्तित सभी लोगों का धन्यवाद किया और कहा कि मुझे बहुत खुशी है हमारे स्टूडेंट्स ने फैशन के साथ साथ इंटीरियर डिजाइन पर भी काम किया है और कुछ हट कर करने की कोशिश की है एक फैशन डिजाइनर अपने आप में एक शिल्पकार है डॉक्टर संदीप मारवा ने कारिक्रम में उपस्तित सभी लोगों को दो इंडिया स्टाइल फैशन वीक का सर्टिफिकेट दे कर सम्मानित भी किया जाने माने फैशन कोरियोग्राफर कौशिक गोश ने अपना अनुभव साजा करते हुए कहा कि जब मैंने पहला सीजन शुरू किया था तब मैंने सोचा कि इन मौडल्स को मुझे राश्ट्वे स्तर पर पहुँचाना है और दीरे दीरे मैं इस कोशिश में लग गया बहुत महनत लगती है लेकिन कोशिश रंग लाई पहला सीजन अच्छे से सफल हुआ और अब दूसरा सीजन है मौडल्स बहुत महनत करती हैं मेरे पास डिल्ली मुंबई और भी जगा से मौडल्स आई हैं कारिग्रम में स्टूडेंट्स द्वारा डिजाइन किये गए कप शक्तिपुरुसकार 2018 से संबानित प्रसिद्ध समाज सेविका और भारतिय पारंपरिक हस्तकला की एक्सपर्ट रोमा देवी ने इस अवसर पर कहा कि मुझे बहुत खुशी है कि मैं इस कारिक्रम का हिस्सा हूँ हमारा कलेक्शन सबको बहुत पसंद है मैं हर शो में करती हूँ जो महिलाएं डेजाइन करती हैं उनको भी मॉडल्स के साथ रैम वाक कराओं वो अपने हातों से इतना सुंदर पोशाग बनाती हैं तो हमारा होसला बढ़ता है यहाँ पर भारती परिधानों की बहुत ही खुबसूरती के साथ प्रस्तूती करण किया गया जो आ फब सक्राइक करता हैं यहाँ ओंटक रखंटी मेधबस ऑ्रफ प्रस्तूती में घा 수도ちょっと करья ऐसकीों Schopen कर जानाती हैं इस वोडराती मॉड्याँ ऑ्र karışिपलनावन गर लेखल वेवाव सर्फ बहुत हैं उनके था दिग प्रस्ति इंश का थे उनमळबस्त, क्ति एए भरक् लिएक प्रिस्षियर थाज उन रेत्षों मेंड़नों ने कोड़र्टेरी ठेल यहां प्रश्ट प्रकार ओ जूरी थे delic कि जो इंहma है इसा क्ज़र्व मोन भेफ भ्रावी फिस प्लीड से prayer प्रेट प्रेंस प्यां चाहित नेखिएर प्रेच десятकjang मेंड़ना तर फ्रिस्त in the first week of December let's let's hope that that show becomes better than even this first of all I would congratulate Sandeep Marwa ji for having such a beautiful show here has seen the studio the library everything is so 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 beautiful and now I think most of the shows will happen here first was in Delhi but now it will happen here only our shows are really really कि beautiful and especially sonyaja jegi for po one she's a dear friend for whom I came the all the clothes was so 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 beautiful stunning I think she really did a good job forever next season this coming winters will wear addresses only because they were really really beautiful and I hope a pretty show will be better than before how did you how do you feel about coming अभुड़ प्रुच अभूच किन अभू में अभू खाप इस साथ कर दूए अभू झाल है ते भी चाहल प्रीटान कीवजिश्य गार, विक द मुछकि एक प्रड़ क्या है पक्राइड्ड कोर्ष मार्द इंट देड्टार्यूजिश्य गाइड देम वेल, I think for any student this is one platform where you can get so much of exposure working with such ace designers getting a platform to walk such shows you know to get such audiences that really boosts your confidence and gives you a platform to showcase your own talent I think that's the best thing that any student can actually experience what do you like to say about Marwa Sant? I think Marwa sir is extremely humble person to be working with him or to be under guidance to be in under guidance of Marwa sir is an opportunity in disguise because you learn so much while you're around him while you're just you know learning through him because you just don't learn the art but you also learn how to showcase that art and how to deal with people because at last this is people's business and you have to know how to be humble how to be welcoming how to be hospitable and who better can teach than Marwa sir himself see I have attended Sonia Jaitley's show and it was really very good I being myself a designer and I'm telling my flagship store in Noida itself close to Marwa's store so when I see like people are turning more towards sustainability and eco-friendly products and same again we believe that if we save the planet earth we'll contribute a lot to the mother earth so the show was good and the new building which Marwa ji has made is immensely beautiful and it's giving lot of arena and lot of courage to new designers and lot of good new platforms to the students so that was amazing it's my pleasure and honor to be here well I look forward for this fashion week and we just witnessed Sonia Jaitley's collection which was fabulous it was all about sustainable fashion it was amazing and it's a great honor to be here season after season and Sandeep Marwa ji you know who is a dear friend and we have admired him from years and we've seen amazing work the kind of he's been so humble and kind every season he invites us which is really nice and we get to see young talent season after season putting up the best collections I wish them all the best thank you so much so India Style Fashion Week this is the second season which is in Marwa Studios and we have a venue partner and the first show was our students so our eight students which is three students who are one of the students who have launched their brands and they are very successful so it was their show and the rest of the students who are in the modeling and who are studying fashion design they have participated this is my own fashion week in fact my India only fashion show director who has my own property India Style Fashion Week I'd like to thank Sandeep Marwa ji for letting us host this show in this beautiful campus of Marwa Studios in this show there are many supermodels from all over India Miss India's you've also watched the showstop we had a Miss India and it's always a fun because fashion week there are a lot of work in this show especially in two days we have a lot of celebrated designers and also we have designers from all over India from Gohati from Kolkata Bombay Bangalore you know Assam everywhere Delhi so it's a mix and match a lot of designers that's all that I have to do the Indian style fashion week and they also have a great experience and they also have to offer this one of the audience and as you know in the world the audience has been really so I'm glad बहुत बहुत धनेवार आपके साथ साथ आप इंट्रेक्ट करती होंगी जो मैलाएं बनाती है उनको कैसा भी रोता है इतने वहांगों पर आते हैं तो हमारा होसला बढ़ता है कि हमें और कुछ नया करना चाहिए रोज नया करने का हम सोसते रहते हैं और जो हमारी बैने हैं वो बहुत खुशी-खुशी से ये प्रोडेक्ट तयार करते हैं